नमस्कार, आप देख रहे हैं ABStarnews, आपके साथ मैं अंजलि आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे इस खास बुलेटिन बॉलीवुड धमाल में। सनी देओल ने साल 2001 में गदर एक प्रेम कथा फिल्म से धमाल मचाया था और इस फिल्म में उनका साथ दिया था उनकी को एक्ट्रेस अमीषा पटेल ने। शकीना के रोल में अमीषा पटेल ने भी इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया था। तो वहीं गदर फिल्म के निर्देशक अनिल शर्मा इसका सीक्वल लेकर आने वाले हैं। आपको बता दें कि डायरेक्टर अनिल शर्मा 2001 में रिलीज हुई फिल्म गदर पार्ट 2 की तैयारी कर रहे हैं। फर्स्ट पार्ट की तरह ही इस फिल्म में भी सनी देओल और अमीषा पटेल मुख्य भूमिका में होंगे। वहीं आपको बता दें कि इनके अलावा फिल्म में अनिल के बेटे उत्कर्ष शर्मा भी नजर आएंगे। उत्कर्ष ने फिल्म जीनियस से बॉलीवुड में एंट्री की थी। इसमें उन्होंने नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ काम किया था। वहीं फिल्म में वे अमीषा और सनी देओल के बेटे का किरदार निभाएंगे। जब गदर 2001 में रिलीज हुई थी तब उस उत्कर्ष की उम्र लगभग महज सिर्फ 6 साल की थी। हालांकि गदर 2 में अब वो नजर आने वाले हैं, ये एक चौंकाने वाली बात नहीं है। रियलिटी शो बिग बॉस 15 की शुरुआत 2 अक्टूबर से होने जा रही है और अब तक शो में जा रहे 4 कंटेस्टेंट के नाम सामने आ चुके हैं। तो वहीं इस सीजन में उमर रियाज, शमिता सेठी, प्रतीक सहजपाल और डोनाल्ड वेस्ट नजर आने वाले हैं। जबकि आपको बता दें कि बाकी कंटेस्टेंट के नाम का भी खुलासा होना भी बाकी है। वहीं इस सीजन शो में जंगल के थीम पर यह सीजन दिखने वाली है। तो वहीं इस शो को इस बार भी सलमान खान ही होस्ट करते हुए नजर आएंगे। सलमान खान ने शो को लेकर के कई बड़े खुलासे भी किए हैं। वहीं उन्होंने बताया कि इस सीजन की अवधि महज 5 महीने की ही होगी। साथ ही ये सीजन जंगल की थीम के अनुसार होगी और कंटेस्टेंट को कम से कम ही सुविधाएं मिल पाएगी। अब फैंस इसका बेसब्री से शो के इंतजार में हैं कि ये शो जल्द ही आए और इसी बीच अब घर की इनसाइड तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल भी हो रही है। देखिए इस सीजन बिग बॉस हाउस में क्या कुछ होता है और किन कंटेस्टेंट को एंट्री मिलती है, ये तो खैर देखने वाली बात होगी। मल्लिका शेरावत ने एक चौंकाने वाला बयान दिया है। आपको बता दें कि जिसकी वजह से वो खूब चर्चाओं में भी आ गई है। दरअसल आपको बता दें कि मल्लिका शेरावत ने एक इंटरव्यू में सवाल पूछा गया मल्लिका शेरावत से, तो उन्होंने कहा कि उनका सवाल था कि ऑन स्क्रीन एक महिला के संग इंटीमेट होना पसंद करेंगी या फिर एक पुरुष के साथ, कौन सा उनके लिए ज्यादा मुश्किल होगा।
इसके जवाब में मल्लिका ने कहा कि एक पुरुष से ज्यादा महिला के साथ इंटीमेट होना उनके लिए ज्यादा आसान होगा। आपको बता दें कि फिल्म नकाब में मल्लिका ने एक्ट्रेस ईशा गुप्ता के साथ इंटीमेट सीन किया था, जो बेहद चर्चा में आया था। वहीं आपको बता दें कि नकाब की कहानी एक हाई प्रोफाइल एक्ट्रेस की सुसाइड स्टोरी है, जिससे पूरे देश में हलचल मच जाती है। तो वहीं मल्लिका इस सीरीज में एकदम हटकर किरदार में भी नजर आ रही हैं। 90 के दशक में पॉपुलर सिंगर कुमार सानू 63 के हो चुके हैं। तो वहीं लंबे वक्त से म्यूजिक इंडस्ट्री से वो दूर सानू ने 2015 में आए रोमांटिक कॉमेडी फिल्म दम लगा के हईसा में कुछ गानों को अपनी आवाज दी थी और इसके बाद फिल्म इंडस्ट्री में वो दोबारा सक्रिय हो गए थे। कुमार सानू के नाम से एक दिन में 28 सॉन्ग गाने का भी record Guinness book of world record में दर्ज किया गया है। वहीं आपको बता दें कि 90 के दशक में पॉपुलर सिंगर कुमार सानू 63 साल के हो चुके हैं। लंबे वक्त से म्यूजिक इंडस्ट्री से दूर कुमार सानू ने 2015 में आए रोमांटिक कॉमेडी फिल्म दम लगा के हिस्सा में अपनी आवाज दी थी। तो वहीं आपको बता दें कि एक दिन में 28 गाने गाने का रिकॉर्ड इनके नाम पर दर्ज किया जा चुका है। बॉलीवुड ड्रग्स केस में गिरफ्तार टीवी एक्टर गौरव दीक्षित को 50,000 के मुचलके पर स्थानीय कोर्ट ने सशर्त जमानत दे दी है। अपने आदेश में अदालत ने कहा है कि वे अनुमति के बिना शहर से बाहर नहीं जा सकते हैं। गौरव से कोर्ट ने मामले में चार्जशीट दाखिल होने तक प्रत्येक सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को एनसीबी कार्यालय में रिपोर्ट करने को कहा है। इससे पहले एनसीबी ने गौरव की निशानदेही पर मुंबई के मुलुंड, खाराघर, वहीं वसई, विरार, बांद्रा और अंधेरी इलाके में भी छापेमारी की थी। आपको बता दें कि मुंबई में ड्रग्स के खिलाफ एनसीबी की कार्रवाई जारी है। ड्रग्स केस में अब तक केंद्रीय एजेंसी कई जाने माने नामों को भी गिरफ्तार कर चुकी है और कई बॉलीवुड सेलेब्स से अभी पूछताछ भी की जा रही है। इसी कड़ी में एनसीबी ने टीवी अभिनेता गौरव दीक्षित को भी ड्रग्स केस के संबंध में अगस्त में गिरफ्तार किया गया था, जिसे अभी जमानत मिल गई है। आज के हमारे इस बॉलीवुड धमाल के पिटारे में बस इतना ही। तमाम बाकी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए AB Star News.